हेलो दोस्तों कैसे हैं आप सब एच वार हॉरर चैनल पर आप सभी का स्वागत है आची कहानी है काले जादू के बारे में कि कैसे काला जादू आपकी छोटी सी गलती की वज़े से आपकी पूरी जिंदगी बरबाद कर सकता है आची कहानी है असाम के रहने वाले हिमान्षु गुरूंग जी की कहानी शुरू करने से पहले विडियो को लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करें बैल आइकन दबाएं तो चलिए काहानी शुरू करते हैं मेरा नام हिमान्षु गुरूंग है मैं असाम का रहने वाला हूँ आपने असाम के मियोंग गाउं का नाम सुना होगा ये गाउं अपने काले जादू के लिए पूरे भारत वर्ष में पसिद है मेरे पापा आर्मी आफिसर थे और इसी वज़े से वे अलग-अलग स्टेट में ट्रांसफर होता रहता था और हम भी उनके साथ ही जाते थे जब मैं साथवी कक्षा में पढ़ता था तभी मेरे पिताजी का ट्रांसफर असाम में हुआ जो कि मेरा गाउं भी था हम असाम के मोरी गाउं डिस्ट्रिक में रहने लगे जिससे थोड़ी दूर पर ही हमारा गाउं मेयोंग था जो कि पूरे देश में काले जादू के लिए जाना जाता है वहाँ मेरे दादा दादी रहते थे मैं कभी-कभी उनके पास ही रुख जाया करता था पापा का ओफिस दूर होने की वज़े से हम वहाँ हमेशा के लिए नहीं रह सकते थे पर जब भी मुझे वक्त मिलता तो मैं दादा दादी से मिलने उनके घर चला जाता मैं जब भी दादा दादी के पास जाता तो देखता लोगों की बहुत भीड हमारे घर के आसपास होती थी मेरी दादी ने मुझे बताया कि मेरे दादा जी काले जादू के बारे में बहुत कुछ जानते हैं वे एक तांत्रिक की तरह थे दादा जी अपनी पावर से लोगों के घरों में कोई हुई कीमती चीज़े उनके ख़वे हुए परिवार के सदस से और अनिक प्रकालों से लोगों की मदद किया करते थे मेरे दादा जी कोई बुरे इंसान नहीं थे बहुत लोग उनके पास अपनी गलत चाओं के लिए भी आते थे पर उस गाओं में कोई भी ऐसी चीज़ों के लिए अपने काले जादू का अस्तमाल नहीं करता था कुछ करने से पहले बहुत बार भोलते थे कि अगर तुम किसी के मदद के लिए करना चाहते हो तो तो ठीक है पर सिर्फ अपने स्वार्थ के लिए और अपने गलत चाओं की पूर्दी के लिए मेरे पास नहीं आना यदि तुमने ऐसा किया तो तुमें इसका भारी परिणाम भुगतना पड़ेगा ऐसा कहने से वो लोग ऐसा कुछ करने से पहले कम से कम सो बार सोचते थे एक दिन की बात है मैं स्कूल के बाद दादा दादी के घर चला गया मैं बहार आंगन में एक लड़के के साथ खेल रहा था कि तब ही मैंने देखा ये एक और आदमी रोते रोते बड़ी तेजी से दादा जी के घर में घुसे पता चला कि वो किसी बच्चे के मावाब थे और उनका बच्चा को गया था मैं दूर से ही उनके बाते सुन रहा था पहले तो दादा जी ने उन्हें पुलिस के पास जाने के लिए कहा फर तब ही उन्होंने एक थैली निकाली उस थैली में एक कागस की पुड़िया थी उस पुड़िया में एक काली गुड़िया बदी हुई थी उस काली गुड़िया में किसी बच्चे के बाल और उस बच्चे के नाखुन चिपके हुए थे ये सब देख करके मुझे थोड़ा शौक लगा लेकिन फिर भी माँ खड़ा-कड़ा सब कुछ चुप-चब सुनता रहा देखता रहा दादा जी ने उन्हें उस राद बाराबजе वहाँ आने को कहा और वो लोग वहाँ से चले गए पर दादा जी ने मुझे वहाँ खड़ा देख लिया था उन्होंने मुझे वहां से जाने के लिए कहा और कहा कि चुप चप यहां से अपने घर चले जाओ और आज रात यहां नहीं आना लेकिन मैं देखना चाहता था कि उस रात वहां क्या होने वाला था मैं घर पहुँचा और अपने रोज के कामों में लग गया और माँ से कहा कि आज राच स्टैडीस के लिए दोस्त के घर जाना है आज रात मैं भाहीं रुकूंगा और कल सुबह ही आप आउंगा यह सुनकर मा थोड़ा सोचने लगी और कहा अपने दोस्त के मावर्ब से बात करवा जरा मैं थोड़ा नर्वस हो गया और कहा कि वो दोनों कहीं बाहर गए है और मेरा दोस्त अकेला सोने से डर रहा है ये सुनकर मा हसी और कहा कि चल चल ठीक है चला जा मेरी खुशी का ठिकाना नहीं रहा मैं एक बैग लेकर उसमें अपने कुछ सामान रखके वहां घर से निकल गया दादाजी के घर पर पहुँशने पर मैंने बहाना बना दिया कि माँने मुझे भीजा है दादाजी गुस्ते में बोले मैंने तेरी मा को कितना समझाया लेकिन तुम आजकल की जेनरेशन कुछ समझते ही नहीं इतना कहकर उन्होंने मुझे वार्न भी किया कि आज रात कुछ पूजा वाले कमरे में नहीं आना और मैंने खुशी-खुशी हाँ भर दी रात के करीब 11 बजे दादजी हमारे मेरे कमरे में आय और मैंने उन्हें देखते ही सोने का नाटक करना शुरू करा दादजी मेरे बगल में आकर बैठे ही थे कि तभी वहां दरवाजे पर दस्तक हु पूजा वाले कमरे में घुज गया वहां मैं एक बास के ड्रम में घुज गया और चुपचा वहीं बैठा रहा तभी कुछ देर बात दादे जी और वो लोग वहां आए और वहीं जल रहे हवन के सामने बैठ गए मेरे दादा जी कुछ मंतर पढ़ रहे थे और वो लोग भी आखे बंद किये बैठे थे काफी देर तक तो कुछ नहीं हुआ कि तभी मैंने देखा कि उस कमरे की छट पर जाते हुए धुए में कुछ अजीब से साई गूम रहे हैं पहले तो मुझे लगा कि शायद ये मेरा ब्रहम है कि तभी उन साईों ने चीखे पुकारना करना अंधावासा दिखा कोई तांत्रिक उसे बली के लिए तयार कर रहा था मेरे दादाजी ने उन माता पिता से कहा कि मैं अपनी तंत्र की शक्ती से उससे रोकता हूँ और तुम सब अभी जाओ और पलिस को ये सब बता दो वो माबाप वहां से फटा-फट निकल गए मैंने देखा कि दादाजी ने अपनी शक्ती से वहां एक मशान को बुलाया वो एक काली परचाई सी थी उसके बाल गुंगराले और लंबे थे और आखों की जगे कुछ आग सी जल रही थी मिलकुल लाल कोईले की तर है और वो कुछ कहने रहा था बस कुछ जानवरों की तर गु देख रहा था और कुछ आजीब सी मुस्कराट थी उसके चहरे पर ये सब देखते ही मैं वहीं बेहोश हो गया अगले दिन सुबह करीब चार बजे मेरी नीन खुली मैं वहीं उस ड्रम में था मैं भाग कर अपने कमरे में सो गया और अपने चहरे तक चादर ओड ली उठा पता चला कि वह बच्चा मिल गया था और तांत्रिक को भी पुलिस ने अरेस्ट कर लिया था वह अपनी शक्ती बढ़ाने के लिए बच्चों की बली दिया करता था दादा जी मेरे कमरे में आये और कहा इतनी देर तक क्या सो रहा है स्कूल नहीं जाना मैंने फटा-फट न पूछे बिठा लिया और वहों मुझसे पूछने लगा कि कल मैं कहा था मैंने कहा कि वह यह सब क्यों पूछ रहा है उसने कहा कि तुम्हारी मा पूछ रही थी हम बाते करते करते जा रहे थे कि तब ही मुझे लगा कि जैसे मेरे कान की में कुछ रेंग सा रहा है मैंने सोच कि शायद कोई खीड़ा होगा और अपने हाथ से उसे जटकने की कोशिश करी तब ही मैंने देखा कि मेरे हाथों में एक लंबे बालो का गुच्छा सा आ गया ये देखते ही मैं काप सा गया और मेरी गर्दन खुमा के पीछे देखने की हिम्मत ही नहीं हुई तब ही अचानक मुझे अपनी गर्दन के पास वही गुराहट की सी आवास सुनाई दी मैं बुरी तरह से काप रहा था मैं भागना चाहता था चिलाना चाहता था लेकिन मैं कुछ में नहीं कर पा रहा था इस से आगे की कहानी जानने के लिए आपको इस कहानी का पार्ट टू देखना होगा जिसमें हम पता लगाएंगे की हेमानशु के साथ वो सब क्यों हुआ और कैसे उसके दादा जी ने और उसकी फामली ने उसे उस सिचुवेशन से बाहर निकाला तो दोस्तों अगर आपने हमारी पिछली कहानिया नहीं सुनी है तो उपर दिये आई बटन पर क्लिक करें और हमारी कहानिया सुने हमारे चैनल से जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक शेर करें और बेल आइकन दवाएं जिससे की नई कहानी की नौटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुँचे ओके बाई